सब्सक्राइब दे चैनल फोर टेक रिलेटेट अपडेट और प्रेस्ट बेल आइकन फोर इंस्टे नोटिफिकेशिएंज हाई वेलकम बैक तो दे चैनल आज के एस वीडियो में बात करने वाले हैं वाई-फाई राउटर्स और वाई-फाई बैंड्स के बारे में जी हाँ आज की रिट में हर कोई इंटरनेट से कनेक्टेट है या तो हम मोबाईल इंटरनेट यूज करते हैं या फिर हम ब्रॉट बैंड यूज करते हैं हम जानते हैं कि हमें मोबाईल इंटरनेट की स्पीड्स प्रॉपर नहीं मिलती हैं लेकिन फिर भी हमें स्पीड्स इस वीडियो में देने वाला हूँ मैं आपको इसी चीज की क्लारिटी। मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे हैं Tech Today. इस वीडियो में मोबाइल कवरेज के बारे में बिल्कुल बात नहीं करने वाला हूँ. हम बात करेंगे केवल broadband internet के बारे में हम broadband इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि हमें consistent speeds की जरुवत होती है और उसके साथ हम लगवाते हैं एक Wi-Fi router so that हम पूरे घर में उसकी coverage को यूज़ कर पाएं और दूसरा reason है कि हम हर device को wire से connect भी नहीं कर सकते right so ये Wi-Fi router हमें कौन सा लेना चाहिए एक Wi-Fi router होता है जो हमें internet provider ही दे देता है दूसरा या फिर आप खरीद सकते हैं market से इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि ये Wi-Fi routers की category क्या है जो market में available है और ये Wi-Fi routers किस band पर frequency emit करते हैं अगर आप ये समझ जाते हैं तो आपको Wi-Fi router खरीदने के decision लेने में काफी आसानी होगी तो आप देख सकते हैं टेबल पर तीन Wi-Fi routers रखे हुए हैं और तीनों एकदम अलग-अलग तरीके के हैं तीनों की functionality इस अलग है और तीनों अलग-अलग requirements को fulfill करते हैं तो घरों में हम generally use करते हैं single band Wi-Fi router ये Wi-Fi routers 2.4 GHz की frequency पर signals emit करते हैं तो ये 2.4 GHz की frequency होती क्या है अगर layman में बात करें तो ये जो frequency होती है ये एक तरीके की pipe होती है और इस pipe के थुरू आपको internet के signals मिलते हैं और जिससे कि आप devices connect करते हैं और आपके वो devices internet के उपर काम करना शुरू कर देते हैं तो जितने भी single band routers आते हैं वो ये 2.4 GHz की frequency या इस 2.4 GHz की pipe के उपर काम करते हैं और इसी pipe के थुरू internet के signals को emit करते हैं और आपकी devices उने catch करती हैं अब ये 2.4 GHz किस तरीके से काम करता है और इसके क्या pros और क्या cons हैं ये समझ लेते हैं अगर हम इस frequency की बात करें तो इस frequency की जो penetration power है जो solid object इसको penetrate करने की power है वो काफी जादा है अगर आप तीन floor के घर में रहते हैं अगर आपके input internet speed 200 Mbps या 300 Mbps है ये आपको cable 60-70 Mbps की speed ही दे सकता है इस band पे चलने वाले routers का benefit ये है कि ये आपको coverage अच्छी देते हैं लेकिन ये speeds आपको पूरी नहीं दे पाते हैं दूसरा इसका एक और limitation ये है कि हमारे घर में जितनी भी devices हैं smart devices या Wi-Fi enabled devices या Bluetooth enabled devices वो भी same frequency band के उपर काम करती है इसके वज़े से क्या हो सकता है आपके घर में frequency bands का interference हो सकता है जिसके वज़े से भी आपके speeds पर फरक पढ़ सकता है और कई बार आपके signals भी break हो सकते हैं ये limitation है 2.4 GHz के Wi-Fi routers के साथ और ये उसका एक example है ये पुराना router था मेरा जो एक single band router था TP-Link का और ये काफी simple सा router है दो antennas है इसके अंदर सो आप यहाँ पर ports देख सकते हैं ये ADSL connectivity के लिए port दिया गया है पुराने जमाने में अब मैं उसको पुराना जमाना ही कहूंगा जब हम MTNL या BSNL से wire line connection लेते थे और उससे broadband connection में convert करते थे और ये LAN cables के port दिये गया है यहाँ से आप connections ले सकते हैं अगर आप cable internet लेते हैं या फिर fiber connectivity लेते हैं घर में FTTH जिसे बोलते हैं तो उसका connection direct यहाँ पर WAN port में जाता है यह एक LAN और WAN combined port है यहाँ पर वो connection जाएगा और आपको सीधा internet मिल जाएगा अगर आपके पास घर में कोई pen drive है या hard drive है जिसे आप share करना चाहते हैं वाई-फाई के थुरूप तो उसे यहाँ पर connect कर सकते हैं और आप घर में सभी लोग उस common storage को access कर सकते हैं और उसमें कुछ copy paste करना है या फिर कोई video या photo अगर आपने देखना है तो वहाँ से आप इसे access करके देख सकते हैं तो यह बड़ा basic सा single band router है और आपकी basic needs को यह अच्छे तरीके से fulfill कर सकता है अब बात करते हैं next category जो होता है dual band router So dual band router में आपको क्या मिलता है एक 2.4 GHz का band तो मिलता ही है साथ में मिलता है आपको एक 5 GHz का band 5 GHz का band किस तरीके से काम करता है So 5 GHz के band पे अगर आप internet use करते हैं इसका benefit यह है कि इसकी pipe की width बहुत सादा होती है और आपको जो input internet speed मिल रही है almost same internet speed आपको wifi के उपर भी मिलती है यह दोनों चीज में आपको test करके दिखाने वाला हूँ वीडियो के end में तो last तक देखी गए इस video को So जैसे मैंने आपको बताया है कि इस band की width सादा होती है और आपको पूरी speed मिलती है अगर आप तीन फ्लोर वाले घर में रहते हैं तो यह केवल आपको एक ही फ्लोर पर proper coverage दे पाएगा So यह इसकी limitation है कि आपको coverage नहीं दे सकता लेकिन speed दे सकता है So यह एक example है dual band router का यह भी एक TP link का ही router है इन सभी routers के link में आपको description box में दे दूँगा आप इनको check out कर सकते है So this is a dual band router इसकी भी basic functionality है इसकी functionality आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 हमें LAN port मिले हुए है यह एक WAN port है अगर आप fiber के through internet लेते हैं तो सीधा यहाँ पे चला जाएगा केबल का internet लेते हैं तो सीधा RJ45 का port यहाँ पे चला जाएगा चारों LAN एक्टेवेट हो जाएगे और आप इने किसी भी wired device के साथ connect कर सकते हैं आप चाहें तो अपनी television के साथ connect कर सकते हैं अपनी laptop या अपनी desktop के साथ भी connect कर सकते हैं या फिर कोई और wired device जिसको आप इनके थुरू connect करके internet देना चाहें तो यह dual band router है जैसे मैंने बताया इसमें 2.4 GHz का एक band है और एक 5 GHz का band है अगर आप यह router यूज करते हैं तो let me try to show you अगर आप इस तरीके का router यूज करते हैं जो कि dual band router है तो आप देख सकते हैं यहां पर दो SSIDs दे रखी है एक 682 और एक 682 5G तो जो 5G वाली SSID है इसकी range कम होगी जादा से जादा अगर आपका एक ही रूम है और प्रॉबरी 30 by 30 feet के आसपास तो आराम से coverage मिलेगी और बहुत अच्छी speed मिलेगी अगर आपका 200 Mbps का भी internet connection है और in fact 300 Mbps का भी internet connection है तो फुल आपको speed यहां पर देखने को मिलेगी लेकिन अगर आप 2G वाला SSID सेलेक्ट करते हैं मैं आपको एक practical भी दिखाऊंगा थोड़ दिर में और 5 GHz के band के साथ आपको speed पूरी मिलेगी लेकिन range उसकी काम हो जाती है क्योंकि यह frequency वाल्स को ठीक से penetrate नहीं कर सकती है ठीक है तो यह है आपका dual band router अब आप समझ चुके हैं कि यह dual band router और single band routers के क्या benefits हैं क्या pros हैं क्या cons हैं और दूसरा benefit यह है कि इस frequency band के उपर दूसरे equipments काम नहीं करते हैं और इसलिए इस frequency band में कोई interference नहीं मिलती और proper speeds मिलती है proper connectivity मिलती है the only drawback is it does not penetrate the solid objects and इसलिए इसकी coverage limited होती है speeds पूरी है coverage limited है so यह इसके pros and cons है right so 80-90% people की requirement यह दोनों router's fulfill कर सकते हैं अगर आपके input internet speed काम है 100 Mbps के आसपास है तो आपका single band router भी काम कर जाएगा अगर आप high internet speeds यूज़ करते हैं like 200 Mbps, 300 Mbps, even 500 Mbps तो आपका single band Wi-Fi router से काम नहीं चलने वाला है अगर आपको proper speeds Wi-Fi के उपर चाहिए all right चलिए अब बात करते हैं अगर आपके पास काफी सारे audience है जिनको Wi-Fi एक साथ यूज़ करना है तो आप ये Wi-Fi router यूज़ करिए ये एक tri-band router है जी हाँ इसमें दो 5 GHz band के SSIDs मिलेंगे और एक 2.4 GHz का SSID मिलेगा ये भी एक TP-Link का router है थोड़ा heavy है और आप देख सकते हैं इसमें multiple antennas भी है तो देखने में ये थोड़ा सा geeky router लगता है जादा technical में इसके बारे में बात नहीं करूंगा इसका link description box में दे दूँगा तो आप देख पाएंगे कि ये किस तरीके से काम करता है और इसके क्या-क्या functionalities है so as of now सिर्फ बताने के लिए इस वीडियो में मैंने ये examples लिये हैं तीनों router के so अगर आप यहाँ पर देखें तो क्या-क्या functionalities हैं इसके उपर यहाँ पर आपको एक 2.0 USB port मिलता है internet port मिलता है 4 LAN cable के port मिलते हैं एक USB 3.0 दिया गया है और power on off and power का socket दिया गया है ऐसे devices के साथ एक benefit यह होता है कि यह जो port है चारो internet port यह Gigahertz port होते हैं यानि अगर आप इनमें LAN cable लगाते हैं तो आपको 1000 Mbps यानि 1 Gbps तक की speed इन ports के तुरू मिलती है लेकिन अगर आप कोई basic router लेते हैं अगर आप high-end internet यूज करते हैं तो आपको इन ports के साथ पूरी speed नहीं मिलेगी इवन LAN के ऊपर लेकिन high-end routers के साथ अगर आप जाते हैं तो आपको speed के पूरे benefits मिलेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं इन दोनों बैंड के उपर आपको internet speeds चेक कराने वाला हूँ तो आईए शुरू करते हैं internet speeds का test तो चलिए एक बार speed test करके देखते हैं अगर हम 2.4 GHz का band यूज करते हैं तो हमें क्या speed मिलती है और अगर हम 5 GHz का band यूज करते हैं तो हमें क्या speed मिलती है So as of now it is connected on 2.4 GHz Wi-Fi band मैंने एक application download की है speed test और इसके तरू हम test करेंगे कि हमारे Wi-Fi की speed कितनी है इस time So मेरा जो native internet connection है वो 200 Mbps का है So करीब करीब 40 to 45 Mbps तक यह speed जा रही है So download speed हमें मिल रही थी यहां पर 42 Mbps की और upload speed जा रही है करीब करीब 60 Mbps तर यह 2.4 GHz पर है जबकि input internet का 200 Mbps मिल रहा है एक और बार टेस्ट करके देखते हैं consistency के लिए So आप देख सकते हैं similar speeds है 30-35 Mbps तक है So download speed थी 43 Mbps और upload speed मिल रही है करीब करीब 50 to 53 Mbps पर Right, just to average out 3rd time भी try कर लेते हैं So यहां पर भी similar speed है 35 Mbps 35 Mbps download speed भी लिए हमें और करीब करीब 50 to 55 Mbps मुझे दिखरा है की upload speed भी मिल रही है चलिए हमने तीनो बार टेस्ट कर लिया है और तीनो रिजल्स अलमोस्स सिमिलर थे 2.4 GHz पर अब try करते हैं इसको 5 GHz पर connect करने के बाद So यह जो SSID है 5 G underscore 1 GB 32 यह 5 GHz का SSID है Connect हो चुका है और अब यहां पर speed test करते हैं अब आप speed का variation देखें Same internet है, same wifi connectivity है, सिर्फ band चेंज किया गया है 200 Mbps का internet connection है, हमें अब तो 201 download speed मिली है दोबारा try करते हैं So आप देख सकते हैं अगर आपको अपनी internet speed का पूरा benefit लेना है तो आपको dual band router लगाना चाहिए यह भी जादा महंगे नहीं आते हैं अगर मैं इनकी बात करूं कि आपको करीब 1200-1400 रुपे तक का मिल जाएगा single band router Dual band router भी आपको 1600-2200 रुपे तक का मिल जाएगा basic और अगर आप हाई-end में जाना चाहते हैं तो इसकी कोई लिवट नहीं है वो आपका 8000-9000 से शुरू हो के करीब 40,000 तक कभी आता है So this is it for this video. I hope आपको ये information useful लगी होगी और अगर थोड़ी भी useful लगी तो इस video को ज़रूर like करिएगा शेर कर देना अपने friends के साथ जिनको इस information की ज़रूरत है और अगर आप हमारे channel पे पहली बार आ हैं तो channel को ज़रूर subscribe कर लेना क्योंकि मैं ऐसे interesting content इस channel पे लाता रहता हूँ मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे थे Take Today और क्योंकि रहता हूँ झाल